अलब फ्रेंट्स वगदा मारे यूटीब चैनल अपर पिये स्टीनों जोपर आज की वडियों में बात करेंगे हैं अंजू पाकिस्तान तीन महीने में उत्रा प्यार का बुखार अंजू को आई अपने बच्चों की याद पाकिस्तान से लोटेगी भारत पाकिस्तान गई अंजू अब वावस भारत लोटेगी क्योंकि वह अपने बच्चों को बहुत याद कर रही हैं अंजू मानसिक रूप से ठीक भी नहीं है इसका दावा अंजू के पती नसरूला ने किया है गोरतला भै की राजस्तान के अलवर की रहने वाली अंजू ने 25 जुलाई को अपने फेस्बूक फ्रेंड नसरूला से साधी कर ली थी इससे पहले अंजू ने इसलाम धरम भी कबूल किया था आपको बता दे इसी साल जुलाई में अपनी फेस्बुक फ्रेंड से मिलने पाकिस्तान गई अंजु को अब भारत की याद आ रही है इसलाम कबूल कर फातिमा बनी अंजु के पती नसरुल्ला ने दावा किया है कि अंजु का अपने दो बच्चों की याद आ रही है और वह मांसिक रूप से भी बिल्कुल ठीक नहीं है समचार अजंसी के मताबिक अंजु के अगले महिने में अक्टुबर में भारत लोटने की उमीद है 34 वर्षिया अंजु उर्फ फातिमा जुलाई से पाकिस्तान के खैबर पक्त नुकवा में रह रही है पाकिस्तानी मीडिया ने खबर दिया कि अंजु ने इसलाम धरम अपना लिया है और अपने फेस्बुक मित्तर नसरुला से साधी कर लिया मांसिक रूप से प्रहसान है अंजु समचार एजनसी को फोन कर दिया इंटर्वियू में अंजु के पती नसरुला ने खुलासा किया कि उनकी पतनी मांसिक रूप से प्रहसान है और अपने बच्चों को बुरी तरह से याद कर रही है नसरुला ने आगे कहा कि अंजु मांसिक रूप से प्रहसान है और अपने बच्चों को बहुत ही याद करती हुई है और उसके पास वापस जाने के लावा कोई दूसरा वी कल्प नहीं है अंजू के पती नसुल्ला ने अंजू के मानसिक स्वस्ता के लिए चिंता वेक्त किया और कहा कि उनका भारत लोटना बहतर होगा बता दे कि अंजू के दो बच्चे हैं एक पंदरा साल की बेटी और एक छा साल का बेटा नसुल्ला ने बताया कि पाकिस्तान में अवश्यक दस्ता वेजिकरन परिक्रिया पूरी होने के बाद अंजू भारत लोटाएगी उसरे या भी कहा कि अगर उसे वेजा मिल जाए तो वा अंजू के साथ भारत भी आ जा सकता है आज की वीडियो में तने थैंक्स टू वाचिंग माई चैनल एंड सब्सक्राइब नाओ